नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको ले चलते हैं मारूती सुजुकी के नेकसा सोरूम पे और हम खड़े हैं उनकी नई नवेलिकार ग्रेंड विटारा के सामने इसकी बुकिंग ओपन है और जो आपको लोगों को सितंबर महिने से मिलने की संभावना है और इस गाड़ी के लेंद जो है 4,345 mm की है और विट्थ इसकी है 1,795 की और इसकी हाइट है 1,645 mm की और इसका वील बेस है 2,600 mm यह आपको टोटल चार वेरियंट में मिलने वाली है जीटा, जीटा प्लस, डेल्टा एंड अल्फा वेरियंट में और इसमें आपको जो है 9-inch touchscreen infotainment system मिलने वाला है wireless phone charger मिलने वाला है और 360 camera भी मिलने वाला है इसमें और ऐसा कुछ दिखता है इसका rear view इस गाड़ी का जो की बीच में मारूती सुचकी का logo नीचे grand vitara branding और tail light जो है left से right की और तक जाती हुई और इसको boot जो है हम open कर लेते हैं देखिए काफी बड़ा सा विसका boot मिल जाता है आप लोगों को और यह है इसका door close करने के लिए grab handle और इसको में जो है इसमें यह parcel tray रखी हुई है और देखते हैं इसका और देखते हैं इसमें क्या मिल जाता है आपको इसमें जो है spare wheel आपको steel wheel ही मिलती है alloy wheel नहीं मिलता है आप लोगों को चले इसको बंद कर देते हैं अब यह रहा camera दिख रहा है आप लोगों को कुछ इस तरीके से आप लोगों को दिखता है shark finger antenna दिख रहा है तो यह है इसका engine बे ठीक है engine चल रहा है noisy तो बिलकुल भी नहीं हम कहेंगे यह है बिलकुल silent engine है Excite की battery रखी हुई है और यह noise तो नहीं करना है जदा सांथ ही कहेंगे हम इसका और इसके जो DRLs है DRLs जो है दो तरीके से इंडिकेस्टर भी इसी में ही है और DRL भी इसी में ही है यह है तो कुछ ऐसा दिखता है इसका interior यह आपका पुछ स्टार्ड स्टॉप बटन हो गया इसका इस्टुमेंट क्लस्टर साइड में हैंडल के बटन्स स्टेरिंग और बीच में है 9 इंच का touch screen infotainment system इसका feel तो बहुत ही अच्छा रहा है इसका प्लास्टिक की quality है यह बहुत ही अच्छी है लेदर टच में दी गई है यह प्लास्टिक पुस्टाइड स्टॉप बटन यह हैं इसकी चावियां जो same excel 6 की तरह ही है और अब हम पीछे इसके चले जाते हैं पीछे सीट तो बहुत कमफर्टेबल है कुछ नहीं है सीट और बेंट्स दिए गए हैं आप लोगं को और यह डोर के पास में light दी गई है on off करने का system भी है यह grab handle cup holders और इसमें जो है USB charger है इसमें एक आपको C type और दूसरा USB आपको मिल जाएगा जिससे आप अपना phone आसानी से charge कर सकते हैं automatic climate control यह वीडियो आप लोगं को कैसी लगी comment section में जरूर बताईएगा please हमारे चैनल को subscribe करिए like करिए और तेयर कीजिए